हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं इस पार्ट से जिसमें हम लोग देखेंगे difference between homo erectus and home, homo habilis. अच्छा, एक चीज़ है कि इसको बहुत डिटेल में नहीं दे रखा है NCERT में, जो आपके इवोल्यूशन का पार्ट है। ये इवोल्यूशन चैप्टर में एक पैराग्राफ में evolution of man में समझा रखा है, बट स्टिल दोनों के बीच में difference आपको पता होना चाहिए, नहीं तो लर्न ही हो जाएगा कि difference क्या है। तो जो homo erectus थे उनकी जो ब्रेन कैपेसिटी थी वो 900 सीसी थी, ठीक है। जितनी ज़्यादा कैपेसिटी बढ़ती गई उतने डेवलप और बेटर होते गए। homo habilis के साथ ये था कि उनकी ब्रेन कैपेसिटी वो 650 टू 800 सीसी, बहुत ज़्यादा उनकी ब्रेन की कैपेसिटी नहीं थी, कम थी as compare to homo erectus. अब जो homo habilis थे कहते हैं कि वो ईट, वो मीट खाते नहीं थे, दे, दे डिड नॉट, मतलब उन्होंने कभी भी मीट नहीं खाया, प्रोबेबली एक गेस है ये, और ऑल्सो इन्हें ज़्यादा आइडिया नहीं था बिकॉज शुरू के टाइम के थे। बट जो homo erectus हैं दे प्रोबेबली एट मीट, वो खाते थे, और yes they were very much more, जिसे कहते हैं ना, इंटेलिजेंट देन homo habilis. तो ये दो हैं, और भी बहुत सारे हैं, निएंडरथल मैन और बहुत सारे हैं, बट अभी हम दोनों ने इस, अ, हम लोगों ने इन दोनों चीज़ों को कंपेयर किया है। बाकी डिटेल में वीडियो देखने के लिए NCERT के लिए आप 12th biology playlist पे जाइए। उसके अलावा बहुत सारी और सीरीज और प्लेलिस्ट बनी हुई हैं जिसमें मैंने NCERT को लाइन टू लाइन बहुत डिटेल में एक एक टॉपिक को कवर किया है। आप प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखना, बायोलॉजी सेक्शन के अंडर या साइड में जो क्रिएटेड प्लेलिस्ट ऑप्शन आता है वहाँ पे आपको ज़रूर कुछ ना कुछ अच्छा मिल जाएगा। Thank you so much.